हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल azeem pharma पे, जहां पे आप पाते हैं दवाओं से संबंधित संपूर्ण जानकारी। जी हां दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे dabur hepano syrup के बारे में। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे इसके कंपोजिशन के बारे में, इसके फायदे और नुकसान के बारे में, इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों पूरी जानकारी के लिए हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं dabur hepano syrup के बारे में। दोस्तों यह सिरप जो होती है आयुर्वेदिक सिरप होती है। इस सिरप में हर्बल चीज़ें पाई जाती हैं। और दोस्तों यह सिरप जो होती है डाबर कंपनी द्वारा बनाई और बेची जाती है। और दोस्तों यह सिरप जो होती है liver tonic होती है, मतलब लीवर को स्टिमुलेट करती है, लीवर को हेल्दी बनाए रखने का काम करती है। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में कि dabur hepano syrup में क्या क्या पाया जाता है। दोस्तों इस सिरप में भूमि अमलाकी पाया जाता है, गुटची पाया जाता है, निम्बा पाया जाता है, काल मेघ पाया जाता है, हरारतिकी पाया जाता है, अमलाकी पाया जाता है, पिपली पाया जाता है। दोस्तों ये सारी चीजें dabur hepano syrup में पाई जाती हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके यूज के बारे में, यानी इसके इस्तेमाल के बारे में। दोस्तों dabur hepano syrup जो होती है liver tonic होती है, जो कि क्या करती है, लीवर को स्टिमुलेट करती है, लीवर को हेल्दी बनाए रखने का काम करती है। और दोस्तों यह सिरप जो होती है भूख को बढ़ाने में हेल्प करती है। भाई बहुत से लोगों में क्या होता है कि भाई उनको भूख नहीं लगती है, तो दोस्तों यह सिरप क्या करती है, उनके भूख को बढ़ाती है, यानी कि यह सिरप जो होती है एपेटाइजर के रूप में काम करती है। और दोस्तों कुछ लोगों में क्या होता है कि भाई उनका वजन नहीं बढ़ता, उनका खाया पिया उनके शरीर में नहीं लगता, तो दोस्तों यह सिरप क्या करती है, उनके वजन को बढ़ाने में सहायक होती है। और दोस्तों बहुत से लोगों में क्या होता है कि उनमें डाइजेशन सही से नहीं होता, उनका पेट भरा भरा लगता है, उनको गैस बना करती है, तो दोस्तों उस कंडीशन में यह सिरप क्या करती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करती है, यानी डाइजेशन को बढ़ाती है। और दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल हेपेटोटॉक्सिसिटी में करते हैं, यानी कि जब लीवर में कोई टॉक्सिक सब्सटेंस आ जाते हैं तो दोस्तों उस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। और दोस्तों जब लीवर में सूजन वगैरह हो जाती है और दोस्तों जब लीवर फैटी हो जाता है तो दोस्तों उस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, यानी इसके खुराक के बारे में। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल मुख्यतः 5 ml सुबह और 5 ml शाम को खाना खाने के बाद इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको समस्या ज़्यादा है उस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल 10 ml सुबह और 10 ml शाम को खाना खाने के बाद इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं।
वहीं पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में, यानी इससे होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में। दोस्तों dabur hepano syrup जो होती है आयुर्वेदिक सिरप होती है। दोस्तों अभी तक इस सिरप के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखे गए हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपके शरीर में कोई भी साइड इफेक्ट दिख रहे हैं उस कंडीशन में इस सिरप का इस्तेमाल करना बंद करें और अपने डॉक्टर से जाके एक बार सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर आपको अच्छी लगी हमारे वीडियो को लाइक करें और लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर हो सके अपने फ्रेंड्स में, अपने दोस्तों में शेयर भी करें। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।